हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है vivek Mishra trading में। इन्वेस्टर हम लोग जिस कंपनी को डिस्कस करने वाले हैं jp POWER है। और देखिए दोस्तों, इसको हम लोग काफ़ी लंबे टाइम से मॉनिटर करते हुए आ रहे हैं। वापस से इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। यूएस और यूक्रेन की बात का भी चल रहा है और यूएस की मार्केट भी उसी वजह से काफ़ी ज़्यादा डाउन फिसलते हुए दिखाई दे रही है। आपको पता ही है रसिया और यूक्रेन का जो अभी बॉर्डर पे टेंशन चल रहा है, उसकी वजह से ऐसा सब कुछ देखने को मिल रहा है मार्केट में। पर अपनी मार्केट को भी ज़रूरत है दोस्तों एक अच्छे करेक्शन की, या तो अच्छा करेक्शन हो या तो अच्छा ऊपर जाए। अभी जिस जगह पे है दोस्तों, यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको दिखेगा कि फ्लक्चुएशन हो रही है, ना ऊपर ज़्यादा ग्रोथ हो पा रहा है, ना नीचे ही बहुत ज़्यादा नीचे नहीं जा पा रहा है। तो मार्केट एक तरीके से फंसी हुई है, क्योंकि वर्ल्ड का जो क्लू आ रहा है वो भी एकदम वैसा ही है, ना स्टेबल स्थिति वहाँ पे भी नहीं दिखाई दे रही है। तो इसकी वजह से मार्केट में हर जगह की मार्केट का यही हाल है। तो हम लोगों को उसकी वजह से बहुत सारी कंपनियों में डाउनफॉल दिख रहा है, बहुत सारे में लोग प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, बहुत सारे में बाई कर रहे हैं, जिसमें गिरावट देखने को मिल रही है। तो वही चीज़ आपको भी करना है, जिसमें आपको गिरावट अच्छी खासी दिख रही है और जिनकी कंपनियां काफ़ी अच्छी हैं, जिनको आप लंबे टाइम से देखते हुए आ रहे हैं, उसमें ज़रूर खरीदारी करिए। यहाँ पे हम लोगों ने प्लेलिस्ट बना रखा है, आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग, जैसा कि मैंने आपको बताया, Jaiprakash Power वेंचर लिमिटेड को समझेंगे। इसमें भी काफ़ी गिरावट आई है, तो समझेंगे कहाँ पे बाई करने का जोन बन रहा है और कैसी Financial है उसके बारे में क्विक अपडेट लेंगे। चार्ट के ऊपर पूरे रूप से बात होने वाली है, तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें, जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। और मार्केट को देख के ऐसे घबराना नहीं है। बाकी आपको टेलीग्राम का भी लिंक आप जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम पे अब हमारे दो चैनल हैं, एक sharemarket से रिलेटेड, एक क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड। दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे भी दोनों की ही इंफॉर्मेशन आपको अच्छी तरीके से मिलती रहती है। अलग-अलग वेबसाइटों, अलग-अलग स्रोतों से, जहाँ से सोर्स होते हैं वहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन वहाँ पे मिल जाएगी। चलिए फटाफट समझते हैं। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में भी पूछिएगा। दोस्तों अभी देखिए जो कंपनी है वो सात रुपये चालीस पैसे के अराउंड, पैंतीस पैसे के अराउंड trade कर रही है। मई में अब इसके नेक्स्ट अर्निंग रिजल्ट्स बताए जा रहे हैं। अर्निंग पर शेयर जो है वो 0.4 की है, ठीक ठाक मार्केट कैपिटल है, प्राइस अर्निंग रेशियो में भी दिक्कत नहीं है और कंपनी की जो फील्ड है वो भी सही आ जाती है। पर आपको ये दिखेगा, ये देखिए दोस्तों, एक छोटे से लेवल पाँच रुपये के अराउंड से इसने रैली स्टार्ट किया था। कंपनी ग्यारह साढ़े दस रुपये के अराउंड तक गई और वहाँ से अब फिल के फिसल के वापस से करेक्शन पीरियड पे सात रुपये चालीस पैसे के अराउंड trade कर रही है। तो समझते हैं किस जोन में खरीदना चाहिए, क्योंकि करेक्शन इसमें चल रहा है। आपको हाई लो का डिफरेंस दिख जाएगा, दो रुपये पैंतालीस पैसे से ग्यारह रुपये पंद्रह पैसे तक गई थी, तो मतलब काफ़ी बड़ा हम लोगों को मूवमेंट मिला था, काफ़ी अच्छा इसमें अर्निंग का रिवॉर्ड भी एक तरीके से देखने को मिला था। अभी भी कंपनी का जो परसेंटेज है देखिए, अगर इसका दो रुपये से देखा जाए तो स्टिल इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा रिटर्न दे रही है। अगर ये लोग चार्ट में पता नहीं किस प्राइस से ले रहे हैं तो आपको दिखेगा कि वन ईयर का जो अभी कंपनी ने फिलहाल में रिटर्न दिया है वो 167 परसेंट का चल रहा है, जबकि उससे अच्छा भी रिटर्न यहाँ पे हम लोगों को मिला है जिस हिसाब से हम लोगों ने इसमें एंट्री लिया था। चलिए फिलहाल से एक बार क्विक अपडेट लेते हैं फाइनेंसेस का, फिर चार्ट पे बात करेंगे। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स एक्सप्लेन किए थे, काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट्स थे। देखिए 7623 परसेंट जो है इसका प्रॉफिट ग्रोथ हुआ था <clears throat> सितंबर से दिसंबर में। सितंबर में क्योंकि दोस्तों इसके जो डाटाज आए थे वो नेगेटिव में थे, तो उसकी वजह से इसके नंबर में ढीले थे। पर आप 12 मंथ की परफॉर्मेंस देखेंगे तो वहां पे भी कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बहुत अच्छा ग्रोथ है इसका। देखिए आप 1398 परसेंट प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है, सेल भी अच्छी हुई है, तो बहुत बड़ी बात है। ऑल टाइम हाई प्राइस भी इस कंपनी का अच्छा जाता है, बुक वैल्यू भी फिफ्टीन रुपीज़ के अराउंड है, फेस वैल्यू भी टेन के अराउंड है। तो अभी आपको एक अच्छे जोन में मिलता है। प्रमोटर्स की होल्डिंग एक कॉन्स में गिन सकते हैं हम लोग, पर ओवरऑल क्योंकि मा, मार्केट कैपिटल भी इसकी देखिए फाइव थाउजेंड करोड़ के अराउंड की है, तो ओवरऑल देखा जाए तो कंपनी गुड कंडीशन में है। बस एक रिटर्न वाली जो चीज़ आ जाती है वहाँ पे थोड़ा लैक की है, पर ईयर वाइज रिटर्न देखे तो वहाँ पे भी कंपनी ने काफ़ी अच्छा रिटर्न प्रोवाइड किया है। कॉन्स में इसका मेन रूप से वही चीज़ है दोस्तों, इसके ऊपर डेप्ट कंपनी के जो कि धीरे धीरे बहुत अच्छा रिड्यूस हो गए हैं, थोड़े बहुत जो रहते हैं वो भी हो जाएंगे। देखिए अभी जो इसका आया था नेट कैश फ्लो वो अभी भी नेगेटिव में आया था पिछले बार का, तो वो भी थोड़ा दिक्कत वाला बात है। बाकी इसके डेप्टर डेज देखिए धीरे धीरे और कम होते चले जा रहे हैं। इसकी शेयरहोल्डिंग पैटर्न्स में भी कोई इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं है। प्रमोटर्स के बाद इस पर एफ आई मतलब डी आईज की भी होल्डिंग अच्छी खासी है twenty three point two eight percent, तो बड़ा पार्ट आ जाता है। चार्ट पे बात करते हैं इसके जो मुख्य रूप से हम लोग इसमें डिस्कस करने वाले थे। तो देखिए दोस्तों इसको हम लोग काफ़ी टाइम से डिस्कस नहीं किए थे, एक तरीके से जब हम लोगों को टारगेट हिट हुआ उसके बाद हम लोगों ने इसको डिस्कस नहीं किया, बाई पोजीशन नहीं जानी, तो सब कुछ जानेंगे क्योंकि काफ़ी लंबे टाइम से इसको हम लोग देखते हुए आ रहे हैं। तो अभी देखिए इसको जो सपोर्ट मिल रहा है कंपनी को वो छः रुपये पचपन पैसे के अराउंड है, और यकीन मानिए दोस्तों ये बहुत गजब जोन है। और आपको इसमें दिखेगा कि लगातार सेलिंग आ रही है, तो एक अच्छा शेयर भी आप लोगों को मैं रिकमेंड कर रहा हूँ खरीदने के लिए। फिलहाल दोस्तों जिस जोन में है वहाँ पे आपको इसको खरीदने के लिए जा सकते हैं। सात रुपये पंद्रह पैसे से लेके आप इसको, एक सेकेंड में मार्क ही कर देता हूँ ताकि, हाँ, सात रुपये पंद्रह पैसे से लेके आप इसको छः रुपये पचहत्तर पैसे के बीच में बाई करिए। अभी भी इसमें थोड़ा और डिप मिलता है तो आप उसके लिए जा सकते हैं। और उसके बाद हम लोगों का जो पहला टारगेट हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों एट रुपये एट्टी पैसे के अराउंड। फिर उसके बाद दूसरा टारगेट हम लोगों को जो देखने को मिलेगा वो दस रुपये पचहत्तर पैसे पे है। अगर इसका हम लॉन्ग व्यू लेके चलते हैं तो उसके बाद हम थर्टीन रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे का लेके चल सकते हैं, क्योंकि इसकी देखिए बुक वैल्यू भी दोस्तों पंद्रह के अराउंड है, तो पंद्रह इजी टारगेट है। आप इसको डिप में बाई करके और लेके चलिए, पंद्रह रुपये वाला हमको मिलेगा। पुराने लेवल्स की बात करें तो वो भी इसमें ऑलरेडी मैंने मेंशन कर रखा है। जैसे देखिए थ्री रुपीज़ नाइन्टी फाइव पे सपोर्ट था, फिर चार रुपये बीस पैसे पे बाई की कॉल थी, उसके बाद से हम लोग देखिए इसमें बन के चल रहे थे, अच्छा रिटर्न भी मिला, प्रॉफिट बुकिंग भी किए और वापस से इसमें अब खरीदारी के लिए ये कंपनी हम लोगों को बोल रही है कि खरीदो अब, तो वापस से अच्छे जोन में मिलते ही इसको बाई करिए, जैसा कि मैंने आपको रेंज बताया। और बहुत ज़्यादा अब नीचे जाने के चांसेस नहीं रहेंगे। ऑलरेडी देखिए कंपनी ने इतना रिकवर कर लिया है और अभी जो है इसको यहाँ पे सपोर्ट, ये पक्का इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट देने वाला है। तो इस हिसाब से आपको ध्यान में रखते हुए आप इसमें एंट्री के लिए जा सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग इस वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट कंपनी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।